आप सभी ने क्रिकेटर्स के बीच दोस्ती के किस्से तो बहुत सुने होंगे, पर आज हम आपको एक ऐसी सच्ची घटना के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके बारे में बहुत कम लोगों को पता होगा। navjot singh sidhu के बारे में सबको लगता है कि, कि क्या कमाल के इंसान हैं, हमेशा मस्ती मजाक करते रहते हैं। लेकिन साल उन्नीस सौ छियानवे में azharuddin के साथ उनका एक ऐसा विवाद हो गया था जिसके बाद वो अचानक बिना किसी को बताए इंग्लैंड दौरे से निकल गए थे। तो चलिए आपको इस वीडियो में बताते हैं कि आखिर उन्नीस सौ छियानवे में हुआ क्या था। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम शिवा है और आप देख रहे हैं NewsroomPost की खास पेशकश स्पोर्ट्स पोस्ट। navjot singh sidhu भारत के लिए ओपनिंग किया करते थे। sidhu ने भारत के लिए इक्यावन टेस्ट और एक सौ छत्तीस वनडे मैच खेले हैं। साल उन्नीस सौ छियानवे में उनके तत्कालीन कप्तान mohammad azharuddin थे, लेकिन उस समय उनका उनके साथ एक विवाद चल रहा था जिसके चलते navjot singh sidhu इंग्लैंड का दौरा बीच में छोड़कर ही वापस इंडिया लौट आए थे। अखबार में यह खबर पहले पन्ने पर छाई रही। मामले ने तूल पकड़ा तो बीसीसीआई को भी एक्शन में आना पड़ा। बीसीसीआई के प्रेसिडेंट तब राज सिंह डूंगरपुर हुआ करते थे। डूंगरपुर ने पूरे प्रकरण पर जांच बैठा दी। जांच की जो अध्यक्षता थी डूंगरपुर खुद ही कर रहे थे। जांच कमेटी में सुनील गावस्कर को भी शामिल किया गया था। navjot singh sidhu को मुंबई में जांच कमेटी के समक्ष पेश होने के लिए कहा गया। sidhu को पूरे प्रकरण पर विस्तार से अपना पक्ष रखने के लिए कहा गया तो उन्होंने उस पर चुप्पी साध ली। उन्होंने बस इतना कहा कि इसमें सारी गलती मेरी है, मैं माफी मांगता हूं, आप जो सजा देना चाहते हैं मुझे स्वीकार है। इस मीटिंग का कोई नतीजा नहीं निकला। सुनील गावस्कर ने इसके बाद सुझाव दिया कि navjot singh sidhu पंजाबी बोलते हैं, इस कमेटी में किसी पंजाबी बोलने वाले शख्स को जोड़ा जाए जिससे वो sidhu साहब से अपनी घरेलू भाषा में बात कर उनसे असली बात निकलवा पाए। उनका सुझाव मान लिया गया। इस बीच azharuddin से भी अपना जो पक्ष था वो रखने के लिए कहा गया। तत्कालीन कप्तान ने बताया कि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं उनके और sidhu के बीच में, जिसके चलते वो इस तरह बीच में वापस लौट आए। नई मीटिंग अब दिल्ली के ताज पैलेस होटल में रखी गई। इस मीटिंग में पंजाबी बोलने वाले मोहिंदर अमरनाथ को भी शामिल किया गया। navjot singh sidhu को azharuddin से लेकर टीम मैनेजर और अन्य सदस्यों से बातचीत की रिकॉर्डिंग भी सुनाई गई। उन्हें यह बताया गया कि कोई भी उनके खिलाफ नहीं है। इस बार भी sidhu का रवैया पहले जैसा ही रहा। उन्होंने फिर दोहराया कि सारी गलती मेरी है, मुझे माफ कर दीजिए, आप जो सजा देना चाहते हैं मुझे वो स्वीकार है। इस पर राज सिंह डूंगरपुर नाराज हो गए। हालांकि उन्होंने मोहिंदर अमरनाथ को इशारा किया कि वो उन्हें बाहर लेकर जाएं और अकेले में बात करें। अमरनाथ sidhu का हाथ पकड़कर बाहर ले गए। बीस मिनट बाद दोनों हंसते हुए वापस कमरे में लौटे। मोहिंदर अमरनाथ ने जांच कमेटी को बताया कि जो कुछ भी हुआ वो एक गलतफहमी के चलते हुआ। इसमें sidhu साहब और कप्तान azharuddin दोनों का ही कोई दोष नहीं है, इस मामले को यहीं खत्म कर दिया जाए। इसके बाद navjot singh sidhu अपने घर चले गए। बाद में मोहिंदर अमरनाथ ने जांच कमेटी को बताया कि navjot singh sidhu को लगा कि mohammad azharuddin उन्हें बार-बार गालियां दे रहे हैं। कुछ ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया गया जिसकी शुरुआत में मां की आता है। उत्तर भारत में इसे गाली समझा जाता है। वहीं हैदराबाद से आने वाले azharuddin के यहाँ इस शब्द का इस्तेमाल किसी अपने के लिए किया जाता है, जिसके चलते यह विवाद शुरू हुआ। पर एक छोटी सी गलतफहमी ने उस समय हड़कंप मचा दिया था, क्योंकि आ, दोस्ती की कहानी बहुत मशहूर हुआ करती थी, खिलाड़ी आपस में बहुत अच्छे दोस्त हुआ करते थे, पर कप्तान और एक खिलाड़ी के बीच कुछ ऐसा हुआ जिसके बाद अचानक navjot singh sidhu का बीच दौरा छोड़कर वापस इंडिया वापस आ जाना उस समय की सबसे बड़ी खबर बन गई थी। अखबार से लेकर हर जगह पर इसके बारे में बात हो रही थी कि आखिर ऐसा हुआ क्या, पर अंत में निकला ये कि सिर्फ एक छोटी सी गलतफहमी की वजह से ये सब चीजें ऐसा हो गया। तो ये थी हमारी एक खास कहानी जिसके बारे में हमने आपको बताया कि क्रिकेट में दोस्ती के अलावा ऐसे भी किस्से हुए। I hope आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें और भी ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए NewsroomPost.